The mesolithic age. Mesolithic age के सारे जो फीचर्स थे वो ऑलरेडी मैंने टेबल में अंडरलाइन कर दिए हैं। इन पैराग्राफ्स में हम जो डिफरेंट डिफरेंट साइट्स लोकेटेड हैं इंडिया में मेसोलिथिक एजेस की, उनके बारे में बात करने वाले हैं कि जब हिस्टोरियंस और आर्कियोलॉजिस्ट ने खुदाई की तो उन्हें अलग-अलग जगह पे कुछ ऐसे सबूत मिले, कुछ ऐसी चीज़ें मिली, कुछ ऐसे टूल्स मिले, कुछ ऐसे पर्यावरण परिवर्तन के प्रमाण मिले, कुछ ऐसे एनिमल्स की हड्डियाँ मिली जिससे उन्हें लगा कि हाँ ये एक डिफरेंट टाइम था पहले से, और इसलिए इन साइट्स को mesolithicsites अलग से करार दे दिया गया। ओके, अब हमने क्लाइमेट की बात कर ली है पहले ही कि अगर एक पीरियड से दूसरे पीरियड की तरफ हम जा रहे हैं तो वो इसलिए होता है क्योंकि कोई चेंज हुआ है। तो पूरा पेलियोलिथिक पीरियड जो था वो प्लीस्टोसीन जियोलॉजिकल टाइम स्केल में आता है, जहाँ पे प्लीस्टोसीन में जो इन्वायरमेंट था वो पूरा कवर किया हुआ था। फिर जैसे ही मेसोलिथिक की तरफ आने लगते हैं करीब दस हज़ार साल पहले, तो पर्यावरण में बदलाव होने लग जाते हैं, उसको बोलते हैं होलोसीन, और वो होलोसीन तब से लेके आज तक कंटिन्यूड है। ठीक है, इसमें होलोसीन के सेट ऑन से क्या होता है कि कुछ कुछ भारतीय उपमहाद्वीप में कुछ कुछ जगहों पे बारिश पड़ने लग जाती है, कुछ जगहों पे सूखा ज़्यादा होने लग जाता है, कुछ जगहों पे सर्दी ज़्यादा पड़ने लग जाती है। तो ऐसे ऐसे वेदर चेंजेस होते हैं, तो लोग अपना मूवमेंट भी उसके अकॉर्डिंग बदलते हैं, अपना खान पान उसके अकॉर्डिंग बदलते हैं, जो टूल्स वो बना रहे हैं उसके अकॉर्डिंग वो बदल जाता है सब कुछ। As I have already said कि एनवायरनमेंट जो होता है वो सारी चीज़ों का टोन सेट करता है। आप क्या खा रहे हो, आप क्या पहन रहे हो, आप क्या रह, रह रहे हो, कहाँ रह रहे हो, कैसे रह रहे हो, एवरीथिंग। स्पेशली पुराने टाइम में जब एनवायरनमेंट वेहेमेंटली लोगों की लाइफ को कंट्रोल करता था। ओके, तो होलोसीन के जैसे ही पीरियड शुरुआत होती है ना, उसके साथ एक और चीज़ होने लगती है, वो है कि जो पुराने लोग जो टूल्स यूज़ कर रहे थे ना उसमें बदलाव आने जाता है, वो अब माइक्रोलिथ्स यूज़ करने लग जाते हैं। पहले तो वो बड़े बड़े कोर और कोर और फ्लेक्स के पत्थरों के औजार बना रहे थे, अब माइक्रोलिथ्स का चलन हो जाता है जहाँ एक से पाँच सेंटीमीटर सिर्फ इतने से इतने से टूल्स बनाते थे वो, इतने से, हार्डली इतने से। इन टूल्स का वो छोटे छोटे टूल्स का वो पैकेट्स में भर के अपने साथ कहीं भी ले जाते थे और फटाक से कुल्हाड़ी बना ली या फिर वुडन, वुडन उससे अटैच करके स्पीयर बना लिया या इनमें जहर बुझा के इन्हें काम की चीज़ बना ली। तो इस तरीके से माइक्रोलिथ्स का चलन बढ़ने लगा है। और हमें ये कैसे पता चलता है कि देखिए जो फर्स्ट लेयर थी, पहली लेयर, मतलब खोदते हैं तो यहाँ पे हमें सबसे ऊपर में तो आयरन इम्प्लीमेंट्स मिलेंगे, लोहो, लोहे के उपकरण मिलने लगेंगे, मतलब सबसे लेटेस्ट। उसके बाद उसको और खोदते हैं आर्कियोलॉजिस्ट तो यहाँ कॉपर के मिलते हैं, ब्रॉन्ज के मिलते हैं, और खोदते हैं तो इनको अपर पेलियोलिथिक टूल्स मिलते हैं, नियोलिथिक टूल्स मिलते हैं, सॉरी नियोलिथिक। फिर और नीचे जाते हैं, नियोलिथिक के नीचे मेसोलिथिक टूल्स मिलते हैं, मेसोलिथिक के नीचे पेलियोलिथिक टूल्स मिलते हैं। तो ये पेलियोलिथिक से जब मेसोलिथिक की तरफ खुदाई होती है, जब नीचे जा रहे होते हैं जब आर्कियोलॉजिस्ट खुदाई में, तो उनको जो मेसोलिथिक पीरियड है उनसे छोटे छोटे टूल्स मिलने लग जाते हैं। पहले बड़े मिल रहे हैं फिर छोटे मिल रहे हैं, मतलब लोगों ने टूल्स बनाने का तरीका चेंज कर लिया और कोई रीज़न रहा होगा। क्या रीज़न रहा होगा? मे बी एनवायरनमेंट, मे बी उन्हें समझ में आ रहा है कि यार ये छोटे टूल्स यूज़ करना इज़ मोर कन्वीनियंट और मोर ईजी। ठीक है, अगर पॉटरी की बात करें तो पॉटरी है वो देखने को ज़्यादा नहीं मिलती है। Majority of the mesolithic sites पे हमें पॉटरी का वो अवशेष नहीं मिलता है, लेकिन कुछ कुछ एक्सेप्शंस है, जैसे लंघनाज एक जगह है गुजरात में, एक साइट है वहाँ से, और जो केमूर एरिया है मिर्ज़ापुर का यूपी का, वहाँ से भी हमको थोड़े बहुत मृदभांड यानी पॉटरी के एविडेंसेस मिल जाते हैं कि हाँ लोग मिट्टी के बर्तन यहाँ बनाने लग गए थे। लोगों की लाइफस्टाइल की बात करें उस टाइम पे, तो जैसे पहले वो लोग हंटिंग गैदरिंग कर रहे थे वो कंटिन्यूड था, लेकिन अब एनिमल्स पालना भी चालू कर दिया था। और एक इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग चीज़ जो हो रही थी वो अभी ये है कि इंडिया के ऐसे ऐसे पार्ट्स जहाँ लोग पहले नहीं पहुँचे थे, अब वो पार्ट्स भी इनहेबिट होने लगे थे। लोग मतलब दूर दराज के एरियाज़ में पहुँचने लगे थे। शायद अब एनवायरनमेंट इतना फेवरेबल हो गया था उनके लिए, इसलिए वो ऐसा करने लगे थे, या उनके पास नहीं ऐसी टूल टेक्नोलॉजी थी जिसके बदौलत वो ऐसा कर रहे थे। ये हमें क्लियर नहीं है, बट इतना हमें पता है कि लोग दूर दराज के एरियाज़ में इनहेबिटेशंस बनाने लगे थे जहाँ पहले नहीं पहुँचे थे। ठीक है, अगर हम साइट्स की बात करें कि चलो एक साइट का ऐसा एग्जाम्पल लेते हैं जहाँ से हमें क्लियरली दिखता है कि लोग ना हंटिंग गैदरिंग की स्टेज से निकल के एक सेटल्ड एग्रीकल्चर की स्टेट में जा रहे हैं। हंटिंग गैदरिंग मतलब हमेशा से ये सोसाइटी में कंसिडर किया जाता है कि अगर आप हंटिंग गैदरिंग कर रहे हो तो आप एक प्रिमिटिव फॉर्म ऑफ लाइफ जी रहे हो, एक पुराना, एक आर्केइक फॉर्म ऑफ लाइफ जी रहे हो। और जैसे जैसे आदमी का एडवांसमेंट होता है तो वो एग्रीकल्चर करने लगता है, खेती बाड़ी करने लगता है, और खेती बाड़ी से फिर वो गाँव बसाने लगता है, फिर गाँव से वो शहर बसाने लगता है। तो ये मूवमेंट इस डायरेक्शन में होता है। तो अगर कोई हंटिंग गैदरिंग कर रहा है तो उसको एक पीछे, एक पीछे वाले पड़ाव पे समझा जाता है। तो हम ये जानते हैं कि पेलियोलिथिक जो पीपल थे वो हंटिंग गैदरिंग कर रहे थे। अब हंटिंग गैदरिंग से धीरे धीरे एक जगह पे सेटल होना, इस चीज़ की शुरुआत अगर हमें देखनी है तो उसका हमें एक साइट में एविडेंस मिल जाता है, वो है चोपानी मांडू। चोपानी मांडू बेसिकली एक जगह है बेलन वैली, बेलन वैली यूपी में है। तो यहाँ से हमें क्या मिलता है कि पहले तो हाँ लोग मतलब इतनी ज़्यादा हड्डियों का कॉन्सेंट्रेशन नहीं होगा, इतने ज़्यादा टूल्स का कॉन्सेंट्रेशन नहीं होगा, फिर धीरे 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 टूल्स का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ रहा है, हड्डियों का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ रहा है। इसका मतलब क्या है, लोग यहाँ रह रहे हैं। अगर एक जगह आप रहोगे तो वहाँ कचरा करोगे तो वो कचरा क्या है, टूल्स हैं, आपकी हड्डियाँ हैं। तो लोग यहाँ धीरे धीरे रहने लग गए थे, थोड़ी थोड़ी पॉटरी बनाने लग गए थे और सिलबट्टे वगैरह यहाँ से मिले हमें, यहाँ से जली हुई कुछ क्ले पीसेस मिले हैं जिनसे इससे पता चलता है कि हाँ लोगों ने शायद यहाँ पे अपनी हट बनाई हो सकती है। बेसिकली सबसे पहले जो रूडिमेंट्री हट बनाई जाती थी वो थी बॉटल एंड डब। क्या करते थे कि इसे मिट्टी का पूरा ऐसे बना, मिट्टी का पूरा स्ट्रक्चर बनाते थे रेक्टेंगुलर, गोबर और मिट्टी से सान के, उसके बाद उसके ऊपर स्ट्रॉ या ऐसे thatched hut, thatched roof type डाल देते थे। ये वाटल एंड डब हट होती थी, सबसे प्रिमिटिव टाइप ऑफ हट है, तो ऐसी हट्स बनाने लगे होंगे। इसके अलावा जो और साइट्स है मेसोलिथिक वो है सराय नहर राय, महादहा और दमदमा। ये तीनों आपस में काफ़ी क्लोज क्लोज हैं, यूपी में ही हैं तीनों की साइट्स और आसपास में काफ़ी क्लोज में लोकेटेड है, ठीक है। अगर हम डेटिंग की बात करें तो सरप्राइजिंगली देखिए सराय नहर राय से जो डेट है वो है करीब करीब 8400 बीसी की, मतलब आज से 10,000 साल पहले से mesolithicage की स्टार्ट हो चुकी है और लोग इन जगहों पर रह रहे हैं इंडिया में 10,000 साल पहले से, सोचिए, ठीक है। इसके अलावा ये जो बाकी इस चैप्टर में सिर्फ ऐसे प्रिमिटिव डिटेल्स है कि यहाँ से हमें पॉटरी मिली है, यहाँ से हमें ये टूल मिला है, which is not very important. बस थोड़े थोड़े जो आपको ये याद रखने की साइट्स कौन सी है और मैं किसी किसी साइट के बारे में कुछ सिग्निफिकेंट है तो वो मैं आपको बता देती हूँ। जैसे बागौर एक साइट है राजस्थान में, और ये जो साइट है इसको बोलते हैं बेस्ट डॉक्यूमेंटेड मेसोलिथिक साइट। क्यों? क्योंकि देखो आर्कियोलॉजिस्ट को मज़ा कब आ जाएगा जब उसको एक ऐसी साइट मिल जाएगी जहाँ उसको पहले ना पेलियोलिथिक टूल्स के स्तर मिल जाए, है ना, फिर उसको यहाँ इसके मज़ा कब आएगा, सॉरी, जब उसको वो खोदना चालू करेगा मिट्टी ऊपर से, उसको पहले यहाँ पे लोहे के उपकरण मिल जाए, मतलब आयरन एज के, फिर जाएगा नीचे उसको कॉपर एज के एविडेंस मिल जाए कि यहाँ कॉपर यूज़ हो रहा था इस साइड से, फिर जिस दिन जाएगा नीचे उसको नियोलिथिक एज के टूल्स मिल जाए, फिर नीचे जाएगा मेसोलिथिक टूल्स के एज मिल जाए, फिर नीचे जाएगा पेलियोलिथिक एज के टूल्स मिल जाए। तो अगर इसको पूरे के पूरे एक, एक स्ट्रेटिग्राफी में एक पूरी सीक्वेंस में टूल्स मिल जाते हैं तो मतलब ना लोग ऐसे कंटिन्यूसली रहे जा रहे हैं, पुश्तों की पुश्तें रहे जा रहे हैं। इसको बोलते हैं वेल डॉक्यूमेंटेड साइट, जब आप एकदम पूरा नीचे खोद रहे हो और आपको हर स्तर से कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ मिलता जा रहा है। तो बागौर जो एक राजस्थान में एक साइट है वहाँ ऐसा ही हो रहा है, वहाँ पे हमें 5000 साल पुराने तक, यानी कि आज से 5000 बीसी यानी आज से 7000 साल पुराने से स्टार्ट होके करीब करीब लोह एज तक यानी आयरन एज तक, यानी कि 100 200 बीसीई तक, आज से 7000 बीसीई से लेके 200 बीसीई तक के एविडेंस मिल जाते हैं यहाँ बागौर से। तो इसलिए इसको बोलते हैं ये बहुत ही वेल डॉक्यूमेंटेड साइट है, क्योंकि इस साइट को खोदने से एक पूरा एक क्लियर पिक्चर मिल जाती है ना कि अच्छा लोग पहले ये कर रहे थे, फिर ये कर रहे थे, फिर ये कर रहे थे, राइट। यहाँ पे जो हमें हाउस फ्लोर्स मिले हैं वहाँ पे स्टोन स्लैब्स यूज़ की गई हैं, पत्थरों की स्लैब से घर बनाए हो सकते हैं लोगों ने। इसके अलावा हमें जानवरों के हड्डियाँ मिली हैं जिसमें से जंगली भैंस और डियर, पिग्स, रैट्स, फिशेस और गोट्स वगैरह के इन सब के हमें एविडेंसेस मिल जाते हैं। एक साइट है लंगना जो कि है गुजरात में, यहाँ से भी हमें काफ़ी सारे माइक्रोलिथ्स मिले हैं।
एक साइट है आदमगढ़ हिल, आदमगढ़ की पहाड़ियाँ होशंगाबाद में है ये। इसमें से इस साइट से हमें पॉटरी के एविडेंस मिले हैं, ठीक है। पॉटरी के एविडेंस बहुत सारी जगहों से नहीं मिलते हैं मेसोलिथिक में, सो इट्स इंपॉर्टेंट कि हम फोकस करें कि कौन-कौन सी साइट हमें पॉटरी के एविडेंस देने लग जाती है, क्योंकि पॉटरी के एविडेंस मतलब लोग वहाँ स्थायी रूप से रह रहे थे। अब कोई हंट गैदर करेगा तो वो स्थायी रूप से वहाँ क्यों रहेगा, राइट। लेकिन अगर कोई हंटिंग गैदरिंग की लाइफस्टाइल ले रहा है तो वो भी स्थायी रूप से रह रहा है, तो एक बड़ी बात हो जाती है। भीमबेटका एक अनदर साइट है जहाँ पे हमें माइक्रोलिथ्स मिलने लगते हैं। भीमबेटका से हमें मेसोलिथिक टाइम से पेंटिंग्स भी मिलने लग जाती हैं। अब कुछ हिस्टोरियंस, पहले भी मैंने बताया कि कैसे आर्ग्यू कर रहे थे कि यार पेलियोलिथिक टाइम से ही भीमबेटका में पेंटिंग चालू हो गई थी, पर पेलियोलिथिक टाइम से शुरू हुई या नहीं हुई ये एक बहुत डिबेटेड बात है, लेकिन mesolithicage से ज़रूर की ज़रूर भीमबेटका से पेंटिंग स्टार्ट हो गई थी, इसके हमें एविडेंसेस मिल जाते हैं। इसके अलावा मुंबई से भी हमें माइक्रोलिथ्स मिलते हैं। वहाँ पे तो जो माइक्रोलिथ्स है ना उनसे लोग मछलियाँ पकड़ रहे थे, मरीन रिसोर्सेज एक्सप्लॉइट कर रहे थे, ठीक है। और बाकी बहुत सारी जगह है जहाँ से हमें मेसोलिथिक कैंप साइट्स मिलते हैं कि थोड़े टाइम लोग यहाँ रहे हैं उसके बाद उन्होंने छोड़ दिया है। लेकिन जो ये साइट्स हैं जैसे सराय नहर राय, दमदमा, महादहा, चौपानी मांडो, इनमें कंटिन्यूस इनहैबिटेशन था, लोग कंटिन्यूसली इन साइट्स में रहते रहे, इसलिए हमने इनके बारे में इतना डिटेल में पढ़ा है।